जय हिंद साथियों, नमस्कार। ट्रिपल सी की इस क्लास में आज हम 10 October 2021 को ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे गए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कस करेंगे और इन प्रश्नों को हमारे पास सेंड किया है अभिषेक राणा जी ने, अभिषेक यादव जी ने, नवीन जी ने, एच एस यादव जी ने, शैलेश अवस्थी जी ने और विवेक चौबे जी ने। और भी लोगों के प्रश्न हमें अभी मिल रहे हैं। सबसे पहले इन सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।
दोस्तों, आप भी एग्जाम के बाद क्वेश्चन हमें जरूर सेंड कर दीजिएगा, क्योंकि सभी के एग्जाम में एक जैसे प्रश्न नहीं आते हैं। एक ही एग्जामिनेशन सेंटर के सभी बच्चों के प्रश्न अलग-अलग होते हैं। साथ ही साथ एग्जाम के बाद आप अपना रिव्यू जरूर दीजिएगा कि हमारी ट्रिपल सी की महामैराथन क्लास और Libre office की महामैराथन क्लास आपके लिए कितनी उपयोगी रही हैं। और एग्जाम से पहले आप ट्रिपल सी की, abhayexcel computer की 1100 प्रश्नों की महामैराथन क्लास को जरूर देख लीजिएगा। और प्रेजेंट टाइम पर एग्जाम में Libre office के काफी क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, इसीलिए Libre office की महामैराथन क्लास को भी आप कंप्लीटली अटेंड कर लीजिएगा। जिन्हें भी पीडीएफ की आवश्यकता है वो वीडियो के नीचे 2000 क्वेश्चंस की पीडीएफ की लिंक है, वहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड करके अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हो। तो टाइम वेस्ट न करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की ये क्लास, क्योंकि सीधी बात नो बकवास, यही है Abhay Excel की class. Let's begin in this topic. पहला क्वेश्चन है आपका no S Q L stand for. ये क्वेश्चन आज एग्जाम में काफी बार रिपीट हुआ है। N O S Q L stand for, तो इसका फुल फॉर्म होता है not only S Q L. ठीक है, नोट कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन फर्स्ट is right. इन सभी प्रश्नों को आप मॉक टेस्ट के रूप में लेते रहिए और कमेंट बॉक्स में आंसर्स देते रहिए और आप देखिए कि इसमें से कितने क्वेश्चंस आपके सही हो रहे हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सी मनी मार्केट सिक्योरिटीज के अंतर्गत नहीं है? राजकोष चालान, जमा प्रमाण पत्र, वाणिज्यिक पत्र या फिर राष्ट्रीय बचत प्रमाण पत्र? बताइए। तो मनी मार्केट सिक्योरिटीज के अंतर्गत आपका एनएससी जो होता है, राष्ट्रीय बचत पत्र, ये नहीं आता है। तो ऑप्शन डी is right. काफी न्यू क्वेश्चन आपके लिए, यूनिक क्वेश्चन है। अब देखते हैं next question. Equal sum A one comma B one comma C one comma D one का मान क्या होगा यदि A one, B one, C one और डी वन के मान क्रमशः एक, दो, तीन, चार हैं।
अब आप सभी को पता होना चाहिए कि सम फार्मूले का काम क्या होता है। सम का मतलब होता है जोड़ना, ठीक है। सम फार्मूला जोड़ने का काम करता है। तो यहां पर ए वन एक है, बी वन दो है, सी वन तीन है और डी वन चार है। मीन्स इन सभी को अगर आपस में टोटल करेंगे तो फोर में three seven, seven plus two nine plus one ten हो गया। मीन्स इसका राइट आंसर क्या होगा? Option four ten. Triple C exam में काफी फार्मूले भी पूछे आ रहे हैं, sum, power, product, ceiling, floor और राउंड, ये काफी ज्यादा पूछा जा रहा है। तो फार्मूला कैप्सूल के माध्यम से इसे आप देख लीजिएगा, सर्च करिएगा यूट्यूब पर formula capsule by abhayexcel computer और एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अनाधिकृत पार्टियों का खुलासा होने से जानकारी की रक्षा करना क्या कहलाता है? मीन्स किस माध्यम से हम प्रोटेक्शन कर सकते हैं, प्रोटेक्ट कर सकते हैं अपनी जो भी जानकारी है वह किसी अन्य के पास ना पहुंचे। तो इसका राइट आंसर होगा कॉन्फिडेंटली गोपनीयता, ठीक है। जो भी जानकारी है वो गोपनीय होनी चाहिए, अगर उसे गोपनीय नहीं रखेंगे तो उससे हमें नुकसान हो सकता है। तो क्वेश्चन को समझिएगा, कई सारे क्वेश्चंस ट्रिपल सी में आपको ऐसे मिलेंगे जिसको पढ़ने के बाद आपको थोड़ी सी कंफ्यूजन होगी, आप परेशान होंगे, लेकिन ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ना है और उसके ऑप्शन को पढ़ना है, फिर दोनों को आपस में लिंक करके आपको आंसर देना है। अब नेक्स्ट, एक ट्वीट में अधिकतम 200 अक्षर हो सकते हैं। ट्विटर से संबंधित कई सारे क्वेश्चन ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे कि एक प्रश्न यह पूछा जाता है कि ट्विटर किसका उदाहरण है, तो ट्विटर आपका माइक्रो ब्लॉगिंग का उदाहरण है और एक ट्वीट में अधिकतम 280 कैरेक्टर हो सकते हैं, यहां पर सिर्फ 200 लिखा है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? फॉल्स हो जाएगा, ठीक है। अब next, how many PSP models are there, कितने प्रकार के पीएसपी मॉडल होते हैं बताइए, 3, 5, 7 या फिर 6। तो वर्तमान समय में पीएसपी के 5 मॉडल अवेलेबल हैं, कहीं-कहीं आपको 4 भी मिलता है, लेकिन टोटली 5 मॉडल आपको मिलेंगे, ठीक है, याद रखिएगा। अब नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका C M S stand for, C M S का फुल फॉर्म क्या है बताइए। तो सी एम एस का फुल फॉर्म होता है content management system, option third is right. अब नेक्स्ट, पहली पीढ़ी में मेमोरी के रूप में किसका प्रयोग किया गया बताइए। पहली पीढ़ी में मेमोरी के रूप में किसका प्रयोग किया गया था? तो first generation, second generation means पांचों जनरेशन से ट्रिपल सी एग्जाम में काफी सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि हार्डवेयर के रूप में किसका उपयोग हुआ, सॉफ्टवेयर में किसका हुआ, तो एक बार रिपीट कर देते हैं।
फर्स्ट जनरेशन में यूज हुआ था आपका क्या, वैक्यूम ट्यूब, काफी इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। पहले जनरेशन में वैक्यूम ट्यूब का उपयोग हुआ, सेकंड जनरेशन में ट्रांजिस्टर का उपयोग हुआ, थर्ड जनरेशन में आईसी चिप का उपयोग हुआ, फोर्थ जनरेशन में वीएलएसआई का उपयोग हुआ और फिफ्थ जनरेशन में एआई का उपयोग हुआ था। ठीक है, तो वैक्यूम ट्यूब, ट्रांजिस्टर, ठीक है, यहां पर आप नोट कर लीजिएगा अपना वैक्यूम ट्यूब, ट्रांजिस्टर हो गया। आईसी चिप किसकी बनी होती है, सिलिकॉन की बनी होती है। वीएलएसआई का फुल फॉर्म आपके एग्जाम में काफी पूछा जाता है, तो वीएलएसआई का full form very large scale integration और एआई का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होता है। अब यहां पर बात की गई है कि पहली पीढ़ी में मेमोरी के रूप में किसका उपयोग हुआ, तो मैग्नेटिक ड्रम का उपयोग किया गया था। नोट कर लीजिएगा, ऑप्शन सेकंड इज राइट। अब यहां पर एक ऑप्शन दिया गया है एचडीडी, ठीक है, एचडीडी का फुल फॉर्म भी ट्रिपल सी एग्जाम में आज पूछा गया था, तो इसका फुल फॉर्म होता है हार्ड डिस्क ड्राइव। ठीक है, जब भी आप वीडियोस को देखिए साथ में एक नोटबुक और पेन जरूर रखिए ताकि जो पॉइंट्स मैं आपको बताता हूं उनको आप नोट करते रहिए। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्यूआर कोड संपर्क रहित रूप में काम करता है। क्या क्यूआर कोड संपर्क रहित, संपर्क रहित का मतलब है कि आपस में संपर्क ना हो, ठीक है, तो बिल्कुल सही है, कोई जरूरी नहीं है कि आप उसके संपर्क में आए तभी काम करेगा, आप उसे दूर से स्कैन कर सकते हैं, कोई जरूरी नहीं कि जब तक आप उसे टच करेंगे तभी वो वर्क करेगा। ठीक है, तो संपर्क रहित है, ऑप्शन फर्स्ट इज राइट। अब नेक्स्ट, दुकानों का विवरण रखने के लिए कौन सा भारतीय लोकल सर्च इंजन कार्य कर रहा है? मीन्स कौन सा ऐसा लोकल सर्च इंजन है जो भारत का है और दुकानों का विवरण रखने का काम करता है? तो इसका राइट आंसर होगा जस्ट डायल डॉट कॉम। ठीक है, एक वेबसाइट है आपकी, एक सर्च इंजन है जो दुकानों का विवरण रखने का काम करता है। अब नेक्स्ट, टीसीपी आईपी में कुल कितनी लेयर होती हैं? टीसीपी आईपी क्या है? इंटरनेट का मानक प्रोटोकॉल होता है। ट्रिपल सी में क्वेश्चन पूछा जाता है कि इंटरनेट का मूलभूत प्रोटोकॉल या स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल कौन सा है, तो टीसीपी आईपी होता है। ठीक है, टीसीपी आईपी में टोटल लेयरों की संख्या चार होती है मुख्यतः, कहीं-कहीं आपको पांच लेयर भी मिलती हैं, तो यहाँ पर पांच का कोई ऑप्शन नहीं है, इसीलिए हम फोर्थ वाले को टिक करेंगे। कौन-कौन सी लेयर होती है? ट्रांसपोर्ट लेयर होती है, इंटरनेट लेयर होती है, नेटवर्क लेयर होती है, ठीक है, इंटरफेस। ठीक है, तो इनको आप नोट कर लीजिएगा, ये टोटल चार लेयर होती हैं। अब नेक्स्ट, अमेरिकन सीवीवी कितने डिजिट का होता है? सीवीवी का फुल फॉर्म क्या होता है? Card verification value. जिस प्रकार भारत में सीवीवी 3 अंकों का होता है, वैसे ही अमेरिकन एक्सप्रेस सीवीवी जो है आपका, ये आपका 3 डिजिट का होता है। कभी-कभी सिक्योरिटी के पर्पज से 4 भी मिलता है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ 3 ऑप्शन में दिया गया है तो 3 को टिक करना है। अगर 3 और 4 दोनों देता है तो भी आपको 3 पर ही टिक करना है, क्योंकि अधिकतर 3 डिजिट्स वाले ही अमेरिकन एक्सप्रेस आपको मिलते हैं। अब next, equal count two comma three comma R comma F का मान क्या होगा बताइए। काउंट फार्मूला आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो काउंट क्या करता है? नंबर की काउंटिंग करता है, और इसी से संबंधित एक फार्मूला है काउंट ए, जो आपके टेक्स्ट की मीन्स अल्फाबेट की काउंटिंग करता है। तो यहां पर बात हो रही है किसकी? नंबर और टेक्स्ट दोनों की, और फार्मूला है काउंट। तो ये सिर्फ नंबर की काउंटिंग करेगा। यहां पर कुल कितने नंबर हैं? सिर्फ 2 नंबर हैं, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Option first 2। अब नेक्स्ट, लैन का उपयोग देश और महाद्वीपों के लिए होता है। क्या? लैन। लैन का मतलब लोकल एरिया नेटवर्क, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। लैन का उपयोग देश और महाद्वीपों के लिए होता है, तो बिल्कुल आपका गलत है। अब थोड़ा सा कंप्यूटर नेटवर्क को मैं आपको समझा देता हूं। लैन का full form local area network means एक ऐसा नेटवर्क जो छोटी भौगोलिक दूरी में काम करता है। छोटी भौगोलिक दूरी का मतलब है जैसे किसी ऑफिस में, किसी बिल्डिंग में इसका उपयोग किया जाता है। फिर दूसरा आपका आता है मैन। मैन का full form metropolitan area network होता है, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। इसका उपयोग किसी शहर में, किसी क्षेत्र में किया जाता है। फिर बात आती है वैन की। वैन का फुल फॉर्म होता है wide area network. Wide area network का उपयोग देशों में और महाद्वीपों के लिए किया जाता है, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगली स्लाइड पर जाने की शॉर्टकट की क्या है? Libre office इम्प्रेस में आपको स्लाइडें मिलती हैं। यहां पर हम स्टार बटन पर क्लिक करते हैं, Libreoffice इम्प्रेस पर क्लिक करते हैं और इम्प्रेस को ओपन कर लेते हैं। अगर हम एक स्लाइड में हैं और दूसरी स्लाइड पर जाना चाहते हैं तो उसके लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग करेंगे? स्लाइडें हमें कहाँ दिखती हैं? स्लाइड पेज में दिखती हैं। अब यहाँ पर हमें एक और स्लाइड लेना है तो हम कंट्रोल प्लस एम करके एक स्लाइड और इंसर्ट कर सकते हैं, या फिर जितनी आप चाहें कंट्रोल प्लस एम के माध्यम से कर सकते हैं। तो ट्रिपल सी में क्वेश्चन में पूछा जाता है कि नई स्लाइड इंसर्ट करने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग करते हैं, तो कंट्रोल प्लस एम का उपयोग करते हैं।
अब यहाँ पर हम राइट क्लिक करते हैं और यहाँ पर देखिए नेविगेट का ऑप्शन दिया गया है, देन मूव का ऑप्शन दिया गया है। स्लाइड डाउन मीन्स स्लाइड में नीचे आने के लिए कंट्रोल प्लस से प्लस डाउन का उपयोग करते हैं। स्लाइड टू एंड के लिए कंट्रोल प्लस से प्लस एंड का उपयोग करते हैं। यहाँ पर नेविगेट का ऑप्शन दिया गया है to next slide. Next slide मतलब दूसरी स्लाइड पर जाना है। एक स्लाइड से दूसरे स्लाइड में जाने के लिए हम पेज डाउन का उपयोग करते हैं और यहाँ पे क्लिक करके हम लास्ट स्लाइड में जा सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन था क्या था कि एक स्लाइड से दूसरी स्लाइड पर मीन्स अगली स्लाइड मतलब नेक्स्ट स्लाइड पर जाना है, तो उसके लिए पेज डाउन का उपयोग किया जाता है। Option second is right. अब next, value equal 25 divide by 32 minus 16 multiply 2 का मान क्या होगा। आइए विद प्रैक्टिकल आपको Libreoffice कैल्क में समझाते हैं कि ये कैसे आपका वर्क करेगा। अब यहां पर आप समझिए क्वेश्चन आपका क्या कहता है, जूम कर लेते हैं। Equal 25 bracket 32 minus 16 multiply 2 bracket close, है ना। अब यहां पर पहले ब्रैकेट के अंदर कैलकुलेशन होगी तो 16 में 2 को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा 32, और 32 से 32 को आप घटा देंगे, लेस कर देंगे तो यहां पर जो आंसर है आपका वो कितना हो जाएगा, 0 आएगा। ठीक है, नोट कर लीजिएगा, इक्वल 25 डिवाइड ब्रैकेट लगाते हैं 32 माइनस सिक्सटीन मल्टीप्लाई 2 ब्रैकेट क्लोज और एंटर कर देते हैं तो यहाँ पर देखिए ये एरर आपके सामने आ जाएगी। ठीक है, तो आपका जो राइट आंसर है वो क्या होगा, इक्वल ये वाला होगा। पहली बार में ज़ीरो वहां पर इसलिए आ गया था क्योंकि वहां पर एक मिस्टेक आपकी हो गई थी, ठीक है, और यहां पर ये लीगली प्रोसेस से आपका आ गया है। ठीक है, यहां पर डिवाइड का सिंबल जो है वो आपका छूट गया था, यहां पर ये मल्टीप्लाई का सिंबल लगा था। किसका सिंबल, मल्टीप्लाई का। तो 25 में 0 का मल्टीप्लाई होगा तो 0 ही आएगा, जबकि हमारा क्वेश्चन डिवाइड में है, यहां पर देखिए डिवाइड में है, इसलिए यहां पर ये एरर आपकी आ जाएगी। अब नेक्स्ट, क्या दो दोस्तों डी के एक ही ईमेल एड्रेस हो सकता है? मीन्स दो दोस्त हैं डी के, है ना, डी एक दोस्त है दूसरा के है, दोनों की ईमेल आईडी एक हो सकती है, तो बिल्कुल आपका गलत है, कभी भी नहीं हो सकती है, क्योंकि जैसे दो लोगों के बैंक अकाउंट सेम नहीं हो सकते हैं, वैसे ही दो लोगों की ईमेल आईडी भी सेम नहीं हो सकती है। Option C is right. अब नेक्स्ट, गूगल के सीईओ कौन हैं बताइए। तो गूगल के सीईओ कौन हैं? तो सुंदर पिचाई वर्तमान समय में गूगल के सीईओ हैं। ऑप्शन फर्स्ट is right. कब से हैं? 2015 से सुंदर पिचाई गूगल के सीईओ हैं। अब नेक्स्ट, Folder also called directory, क्या फोल्डर को हम डायरेक्टरी भी कहते हैं? ट्रू या फॉल्स? तो बिल्कुल आपका सही है, फोल्डर को हम डायरेक्टरी के नाम से भी जानते हैं। Option first is true. अब नेक्स्ट, उमंग ऐप कब जारी किया गया? उमंग है क्या? ये क्वेश्चन भी ट्रिपल सी एग्जाम में काफी पूछा जाता है। तो उमंग भारत सरकार की डिजिटल इंडिया के अंतर्गत एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है, जहां पर भारत सरकार की योजनाएं आपको मिल जाती हैं। और उमंग ऐप को लॉन्च किया गया था नवंबर 2017 में। Option second is right, note कर लीजिएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्लास मॉर्निंग में 7:30 ए एम पर होती है। जिनका भी नेक्स्ट डे एग्जाम है वो सुबह साढ़े सात बजे क्लास जरूर अटेंड करें। जो क्वेश्चंस यहाँ पर बच रहे हैं, इंपॉर्टेंट हैं, वो नेक्स्ट क्लासेस में हम डिस्कस करेंगे। तो आज की क्लास में बस इतना ही। मैं आशा करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching my video. फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय।